प्रतीत होता है, रामण की बातों से माता सिता व्याकुल हो उठी है ना राजपाट और फाग्य गवाकर वन वन भटकता है थर्टी पर सोता है शित में तो शक्का हो रही है कि वो कहें जीवित भी है कि नहीं नहीं ए प्रभू, स्वान म्रेक की त्रिशना इदी भायंकर हो सकती है इसकी कलपना तक नहीं की थी मैंने एक निरह पशु की माया में आकर दूसरे हिंसक पशु के माया जाल में पस गई मैं इस म्रेक त्रिशना का ही परिनाम है ये जो बार-बार मुझे अपने पती का अपमान सैना पर रहा है कमारी बनाई इसी में है कि भोल जाओ उस्बेक्शुक पती को लगार कर लो महराज रावण को रावण ही ने वो तुछ राक्षिसिया भी मेरे स्वामी के प्रती अपमान जनक भाषा का प्रयोग कर रही है जो स्वामी का नाम लेने योग के भी नहीं है रखुकुल की प्रतिष्टा को दूल दूसरित कर दिया है मैंने उस दिन उनकी बात नामान कर उनका अपमान क्या किया आज और उके मुख से उनके प्रती अपमान जनक बात देश्रनी पर रही है मुझे समस्त्रकुकुल अपमानित हो रहा है अज मेरे कारण कदाचित इसलिए अब तक वो मुझे लेने नहीं आए उनकी बात नामान ने काई धर्ण है यह साहस्त्रो राक्षसों का वद्ध करने वाले महायोध था एरे स्वामी रावन का अंद करने अब तब क्यों नहीं आए क्या उन्हें ग्यात नहीं कि मैं लंका में हूँ मैं चाहे तू तीनों लोकों में ढून कर शीग रही मज़ तक बहुत सकते हैं फिर इतना विलम क्यों क्या उन्होंने वहराग के अपना लिया या मेरे वियोग में शत्रिय धर्म त्याद कर सन्या से बन गए वे या कही ऐसा तो नहीं कि माय वी रावन ने जल से मेरे स्वामी के प्राण हर लियो कुछ तो हुआ है जो दस मावेती दोने तक भी फिर मुझे मुक्त कराने यहां नहीं आए ऐसे स्थिती में मैं स्वायमने जीवी तरकत क्या करेंगी मैं जीवित नहीं रहूंगी मैं चुआ है लियो रहाँ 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 रहा है वोओस रहाँ माता सीता को ऐसा करने से रोपना होगा माता को आश्वस्त करना ही होगा किंतु किंतु कैसे कोई कोई तो युक्ति निकालनी ही होगी जिससे माता भैभीद भी ना हो और उन्हें मेरी बात पर विश्वास भी आ जाए अब तो मात्र एक ही विकलप है मेरे पास हीराम हीराम के बिना मेरे जिवन का कोई अर्थ नि अब तो यमलोख ही मेरे लिए एक मात्र स्थान बचाए जहां मैं इस वता पहुँच सकती हूँ नहीं मात्र स्था ऐसा नहीं कर सकती हूँ ना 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 शीते ना शीते ना शीते राम श्री राम श्री राम जै जै राम रग कुल में दशरत आंगन में चंद्र मुखी श्री राम थे जन में हर्षत उल्ला सित थी दिशाएं रीप अवध प्रच्वल घर घर में राम श्री राम श्री राम मुझे जै राम स्वामी के नाम की द्वानी यह लंका में यह कोई माया है यह मेरा दिवास वापन यह मेरा प्राव कुछ तो अच्छा होने का अभास हो रहे मुझे शेव धनुष की प्रत्यंचा चड़ाई जीता स्वयंबर जान की पाई वित्रवचन हे तुचले वन को राण जाए पर वचन न जाए राम श्री राम श्री राम जै जै राम ये मधुर स्वयर लेहरी कहां से आ रही है कोई मधुर स्वयर में मनों हरसा गीत का रहा हो जैसे पहाती पवित्र और मन को शांत करने वाली जोनी है ये ऐसा प्रतीत होता है जैसे कोई मध्दम स्वयर में लूरी का रहा हो यग्य में करते असूर अनिष्ठा राम विनाश किये सब भ्रष्टा पंच वटी बसे वध कर डाले खर दुशन और ताट का दुष्टा राम श्री राम श्री राम जै जै राम राम श्री राम श्री राम जै जै राम शोक राम को विधी ने लेखी रावन ने हरली बैदे ही किष्किन्धा सुगरीव मिले तब राम किये वधवाली का धर्मी राम श्री राम श्री राम जै जै राम राम दूत बन कर इकवानर लंका पहुचा लांग के साधर चहूं दिशामा जान की खोजी दर्स दिये माताब जाकर राम, श्री राम, श्री राम जे जे राम प्रणाम माता, देखा स्वामी, कैसा अलोकिक, अध्भुत और पवित्रता से भरपूर जड़ेंगे आदिवेश्वरी, राम दूथ हनुमान की योद, देवी सीता का प्रथम बार देखना, हनुमान का भी, अपनी श्र्दे माता सीता का ये प्रथम दर्शन, इन दोनों के दर्शनों का ये प्रथम श्र्ण, श्री राम की कथा में, सिध्धी सर्ग के रूप में, जग प्रसिद होगा, जो मनुष्य, इस दृष्य का मन में भी अबलोकन करेगा, या इसके बारे में, पढ़ेगा य जीनों की अपार कृपा होगी, उन्हें सिध्धी, एवं बुद्धी की प्राप्ती होगी, ये सत्या है या स्वापन, उगीत वाला वानर, साक्षात मेरे समक्ष है, ये मेरे मन की कलपना नहीं, सत्या ही है, प्रभू श्री राम के नाम मात्र से, माता का मुखड़ा प्रफुलित हो उठा है, जैसे घने मेक छट जाने से सुर्यदेव चमक उठते हैं, विरह के अंदकार में आशा का सूर्य आलोकित करने वाले ये वानर, स्रिष्ट जो भी हो, हे प्रभू प्रिहस्पती, मेरी प्रार्थना है, कि इनका कथन सर्वता सत्य हो, हे परम पिता ब्रम्भा जी, इनकी कोई भी बात मिथ्या ना हो, अब बस, माता मेरे कथन पर विश्वास करके, मेरी बात सत्य माल ले, जिससे मैं माता को प्रभू श्री राम का संदेश देकर, इनके संतब्त हिरुदय को सांत्वना प्रदान कर सकूँ, इनका दुख दूर हो जाए, कौन हो तुम, मेरे समक्षाओ, और अपना परीचे दो, स्मरन रहे, यदि मेरे साथ कोई माया या चल करने का प्रयास भी किया, तो तुम्हारे लिए अहित्कर होगा, प्रणाम माता, भक्त कभी अपने अराध्य से चल नहीं कर सकते माता, माता, आप जिन प्रभू श्री राम की प्रान है, मैं उन श्री राम का एक तुछ साथ दूध हूँ, जिसे स्वयम प्रभू श्री राम ने आपको ढूनने के लिए भेजा है, लंकेश दशानन रावड़ू बस, बंद करो अपना ये चल, पहले स्वयम अम्रिक बनकर मुझे मोहित किया, फिर सन्यासी बनकर मेरा हरण किया, अभी कपी का वेश बनाकर मुझे चलने आया हूँ, नहीं माता नहीं, मैं तुम्हें भली भाती पहचान गई हूँ मायावी, फेश बदलने में तुम पोण तया निपोण हो, रावण, अब तुम्हारी कोई भी माया मुझे नहीं चल पाएगी, माता, प्रभूश्री राम के भक्त को उनके शत्रू, उस दुश्र रावण के नाम से संबोधित मत करिये, मेरी बात का विश्वास केजिये माता, मैं कोई अन्य नहीं, प्रभूश्री राम का संदेश वाहक हूँ, प्रभूश्री राम का दूध हूँ मैं माता, प्रभू का कैसा अधम सेवक हूँ मैं, माता सीता का विश्वास भी नहीं पासेका, दुष्ट रावण समझ कर, उन्होंने मुझ से अपना मुख फेर लिया, कैसी तु विधाये, मेरा रिदय कहता है, ये वानर अविश्य राम दूध है, मेरे स्वामी ने इसे मेरे पास भेजा है, परंतु मन कहता है, कि ये भी उस दुष्ट छद्मी रावण का कोई चल है, किस पर विश्वास करो? माता, विश्वास कीजिए मेरा, मैं सत्य कहता हूँ, मैं राम दूध ही हूँ, मैं वानर हनुमान प्रभूश्री राम का अनन्य भक्त हूँ, और उनके आदेश पर, मैं आपको यहां ढूड़ने प्रस्तुत हुआ हूँ, माता, एक वानर प्रभूश्री राम का दूध, ये कैसे संभवे? माता, मैं आपको विस्तार से बताता हूँ, जब आपको ढूड़ते हुए, वलकल वस्त्रधारी, नरसिमों के समान, पराक्रमी, दो शूरवीर धनुरधारी, प्रभूश्री राम और उनके अनुज भ्राता लक्ष्मण ने रिश्य मुख परवत की सीमा में प्रवेश किया, तो उन्हें अपने भ्राता, वाली के सहयोगी जानकर, वानर राज सुग्रिव अपने जीवन को लेकर भया क्रांतु हुए, तब उनके निकट जाकर, मुझे उन वनवासी राज पुर्शों की दिव्यता और महानता का बोध हुआ, तुम्हारे दिव्य गर्ण कुंडल और कंधार, तुम्हारी पहचान है हनुमान, और मैं उन्हें अपने कांधे पर बैठा कर महाराज सुग्रीव के समीप ले गया, उसी दिवस्त प्रभुश्री राम और महाराज सुग्रीव के मध्य, एक अक्षुन्न मैत्री स्थापित हुई, दोनों ही अपनी भार्या के व्योग से त्रस्त थे, और उन्होंने एक दूसरे की सहायता करने का प्रण लिया, तत्पस्चार प्रभुश्री राम ने महाराज सुग्रीव के अग्रज बाली का वद्कर अपना वचन निभाया, तो महाराज सुग्रीव ने आपका समाचार प्राप्त करने, दसों दिशाओं में अनेक योग्यवानर योधाओं को भेजा, मैं उन्ही में से एक हूँ माता, और ये मेरा सौभाग्य है कि मुझे आपके दर्शन प्राप्त हुए, हे माता, अब तो आपको विश्वास हो गया होगा माता, कि मैं प्रभु श्री राम का ही दूध हूँ, हे कब विवर, यदि आप सत्य कहते हैं और आप मेरे प्रभु श्री राम के दूध बनकर यहाँ पस्तित हुए हैं, तो आपका मंगल हो, परन्तो मेरा मन अभी भी अनिक शंकाउसे बिचलित है, उनका निवारन करने हे दूध, आप मेरे प्रभु श्री राम की महीमा का विस्तार से वर्णन कीजिए, क्योंकि यदि आप राम दूध हैं, तो आपको मेरे स्वामी श्री राम के सामी प्यका सुखलाव प्राफ्थ हुआ होगा, हाँ मा, हाँ हुआ है मा, और आप उनके, सभी उत्तम गुणों से भली भाती परिच्छ थुए होगा, माता, आपके इन वचनों का श्रवन हनुमान के लिए अत्यंत सुख कर है, अपने आराध्य, प्रभू श्री राम का गुणगान करना तो मेरा परम्सो भाग्य है, प्रभू श्री राम का स्मरण और उनका नाम लेने के लिए तो ये भग सदैवातुर है, सुनिए माता, सूर्य के समान तेजस्वी हैं वो, और चंद्रमा के समान संपूर्ण जगत को शीतलता प्रदान करने वाले भी हैं। ऐसे हैं मेरे प्रभू श्री राम। प्रभू श्री राम। राम चंद्र ज्यानवान नम्र भाशी शीलवान चंद्र जैसे मुख पे सूर्य के समान धूप है। शंख जैसी है ग्रिवा भव्य लंब है भुजा काम देब से मनोहरी प्रभू का रूप है। भू के रक्षा शीलवो विनेह सेहन शीलवो ब्रिहस्पति के तूल्य रघू वीर ज्यानवान है। भाक्त के क्रिपाल वो शत्रों के काल वो धर्म राज के समान राम न्याएवान है। रामनी दिवान है वो सर्व शक्ति मान है कैसे मैं विशेशता सुनाओं प्रभू राम की। मन में लाख भाव है शब्तों का भाव है। मेरे ही अमे रचे बसे है राम ही राम है। मेरे ही अमे रचे बसे है राम ही राम है। माता मैंने अपने सामर्थ के अनसार प्रभू श्री राम के वर्नातित गुणों का बखान किया। अपने प्रत्यक कथन से आपको अपना विश्वास दिलाने का यथा संभो प्रयास भी किया। परंतु मुझे ग्यात है। शंका की छाया जो आपके हिर्दय पर छाई है उसे हटाना कठिन है। परंतु माता जब प्रभू श्री राम ने मुझे आपको ढूर्णने भेजा था। तब भी मुझे इस कठिनाई का अनुमान था। इसलिए प्रभू श्री राम ने मुझे एक ऐसी असाधारण, अमुल्य और विशिष्ट निधी देकर भेजा है। जो आपको भी प्रिय है। और जिसे देखकर आप मुझे पर अवश्य विश्वास करेंगी। क्पर गिसे भी मुझे ने मुझे लाभू जाए श्रीराम। जाएष्रीराम। जाएष्रीराम जी तर है मत्ाओ . बढ़ को दोता है मेरे प्रभू, मेरे स्वानी, पिराव के मुद्री कोड़। मेरे स्वानी, पिराव के मुद्री कोड़। प्रमानित करती है। यही वो आभूशन है जिसके साथ प्रभूश्री राम ने राज प्रासात का परित्याग कर वनवासी जीवन का वरन किया था। ओ, संपीडा है समनि प्रसंता दो तन इक मन राम वसीता। अश्रू आस में दो के ढल के देख हनुमत नैन भी झल के। राम सिया राम सिया राम जै हनुमान। काज जो पाए वो किये पूरन वीर कपि कर तभ्य परायन। धो दुष्टो काब तै है अन्ता। अंजनी सूत महिमा है अनन्ता। राम सिया राम सिया राम जै हनुमान। ये का था महबल हनुमत की। रुचिकर लीला राम भगति की। जै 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 रगु जन्दन राम। जै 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 महबली हनुमान। ये हनुमान। मरुभुमी की जल्ती धर्ती पर जैसे मा गंगा की पावन जल्ती शीतन भारा बैयुके हूँ। तार्ती के भयावा अंदकार को भेट कर जैसे सूर्य देश की प्रथम किरन ने चहु दिशाओं में साकाश और आनंद की तरंग बिखे ली हूँ। ऐसी ही अमरित मैवानी है तुमारी हनुमान। ये दोजों में स्वेश्ट हनुमान। तुम्हारे मुख से इतना सुखर संभाद सुनकर मेरे सब ही दुख मित्ते प्रपीत होते हैं। शेपुष। इक राज राक्षतों के इस नगरी में एका की प्रवेश प्राप्त करने का आपका पराक्रम आपकी बुद्धी, कर्म, निष्ठा और सामत अद्विधिया है। आपने मेरे स्वामी की मुद्धिका, मेरे निकट लाकर, मुछ पर बहुत बड़ा उपकार किया है। ये कपिर से, अपने दभु का ये चंद दिखाकर, आपने मुझे धन्य कर दिया है। मेरे कश्प बहन दिया मेरे स्वामी से मुझे जूर कर मेरे रिदय को अपने शितलता पदान के है आपको बहुत बहुत धन्यवाद पुत्त सीथे, सीथे, सीथे मेरे प्रभू, मेरे स्वामी के संदेश वाहत मुझे बताव मेरे प्रभू सुरक्षित और कुशन तो है वो मुझे लेने क्यों नहीं आते संपूर जगद के कश्टों को हरने वाले मेरे स्वामी मेरे कश्टों को क्यों नहीं हरते कि अपने दूर्ज रेकर वो दुख्य नहीं हो ज़िए क्या मेरे समाद जिदे कुछ चीज देने वाला दुख उन्हें प्रतारत नहीं कर साथ पुथरा अनुमाद मुझे बता क्या मेरे स्वामी अपने पुरुशाद का भली भाती निर्भाग कर रहे हैं क्या मुझे अपने समर्स दर्मों का उचे तुरुप से पालन कर रहे हैं उझे उनसे ये वियोग और सहन नहीं होता पुथरा अनुमाद उन्हे मेरा दुख का भाद्ध होगा मेरे स्वामी ने अपने अनुकामी ने को इस पतार ना में क्यों चोट जिया हनुमाद जैके उन्होंने मेरा परित्याग भी कर दिया नहीं माता ऐसा विचार भी अपने हृदय में मत लाइए माता मेरे प्रभु आपका परित्याग कदापे नहीं कर सकते माता आपसे दूर रहकर वो सदा शोक संतप्त रहते हैं रमणी अद्रिश्यों में सुन्दर पुष्पों में उनका हृदय कहीं नहीं रमता माता उनके नेत्रों में सदैव आपके ही छवी रहती हैं वो सदैव आपका स्मरण करते हैं आपके व्योग में उन्हें पल भर के लिए भी निद्रा नहीं आती माता माता, मेरे यहां से प्रस्थान करने के पस्चात जैसे उन्हें आपका समाचार प्राप्त होगा वो क्षणिक विलम किये बिना भ्राता लक्ष्मन और महराज सुग्रीव के साथ असंखे वानर एवं रीच योधाओं के साथ यहां उपस्थित होंगे अपने बानों से सागर को सुखा कर वो लंका में प्रवेश करेंगे उनके पावन पदों से यह भीशन धूर धूसरित हो जाएगी सोयम यम्राज भी उन्हें रोकने में सक्षम नहीं होंगे माता माता आपसे दूर रहकर प्रभुश्री राम भी आप ही के समान विरह में अपूर्णता का अनुभव करते हैं शीग रही आपके साथ वो भी संपूर्टा प्राप्त करेंगे मुझे ऐसी सुखत हनुबूती हो रही है कि हनुमान में सीता से भिंट कर उन्हें मेरी मुद्री का प्रदान करती है इसका अर्थ है आपके विरह के दिनों कांत निकट है हनुमान तुम्हारे कथन अनुचार स्वामी के रिदल में मेरे सिवाय आनिया और कोई विचार नहीं मेरे वियोग में वो मेरे ही समान वो संतत नहीं है हनुमान तुम्हारे वचन अम्रिज के समान सुखदाई है और विष्ट के समान दुखदाई पर मेरे पती उनका सह का वर्नन को मुझे आनंद के अनुबूती होती है कि अधर इनको कश्ट में जानकर पीरा अंजर है असे हैं ये पीरा से रस्थ होता है दो माँ और मैं तुम्हारी फरतिक्षा करूंगा थे हानुमाई शिक्रजाकर उनसे कहिए ये उनकी सीथा के पास अब अधिक समय नहीं है उचुपद्रवी राक्षात ने मुझे मात्र दो माँ कर समय दिया है अनुमाई पर अंतु मैं इसमें प्रतिक्षा नहीं कर सकती सब्बवत्र और एक माँ ये तब सब उझे मेरे स्वामी के दर शनना हुए तो मैं अमके इसमें उपको नहीं सायन कर पाऊंगी मैं अपने प्राद यार दोंगे इसमें अनुमाई तुमने जो स्वामी की छवी मेरे समक्ष तस्तुत की है उससे मेरा रिदर और भी दाकुल हो था है मेरे रिदर में प्रबल इक्षा हो रही है कि मैं किसी भी तकाई अभी उनके समीप लौट जा हाँ माता हाँ मैं अभी इसी इक्षण आपको इस कष्च से मुक्ति दिला सकता हूँ आप मेरी पीट पर बैठ जाएं मैं आपको प्रभू श्री राम के निकट ले जाओंगा माता तनिक भी संकोज किये बिना मेरा प्रस्ताव स्विकार कर लीजिये इस समस्त लंका नगरी में ऐसा कोई नहीं जो मेरे मार का कंटक बन सके या मुझे रोग सके ये हनुमान आप अपने इस तुक्षमत सरीर से विशाल सागर को पार कर कुछे स्वामी के समें प्रेंसे ले जा सकते हैं माता आप कदाचित प्रभू श्री राम की कृपा से प्राप हनुमान की शक्ती सामर्थ और उसके बल से परिचित नहीं है इसलिए आपको विश्वास दिलाने के लिए मैं अभी दर्शाता हूं कि मैं कैसे इच्छा अनुसार कोई भी आकार ग्रहन कर सकता हूं आज्यादे माता जे श्री राम जे श्री राम जे श्री राम जे आपको विश्वास नारसिम्म खगरा ग्रोड़ाश्व वक्राचितं नानानंकरणं ट्रिवंचनयनं दै विप्यमानं विचा हस्ता टेरी असिखेल पुस्तक सुधा कुम्म कुशाक्रिम हलं खटवांगं पडिपूरुअं दशबुजं सर्वारिगर्वापःं यह सोरे के समान कैसा देश पुण्ज? ऐसे तिप्रप्रकाश को उफन्द कर रहा है? यह किसके अद्बुर्शक्ती से ऐसा प्रचंड तेज जागरित हो रहा है? यह लंका नगरी में अकस्मात क्या हो रहा है? यह क्या है? अनन्रावड की लंका में यह कंपन कैसे उत्पन हो रहा है? और यह दिव्य प्रकाश कहां से उत्पन हो रहा है? माता, मुझे आशा है कि अब आपके हिर्दय में मेरी शक्ती को लेकर कोई संद्य शेश नहीं रहा होगा मैं आपको ही नहीं अपेतु इस नगरी के वन, हाट, परवतों, भवनों, प्राचीरों के साथ इस संपूर्ण लंका नगरी को यहां से ले जाने में सक्षम हूँ इसलिए हे माता, संशे त्याक कर, मेरे साथ चलिए और प्रभू श्री राम और भ्राता लक्षमन को शोक और संताब से मुक्त करिए मैं अब आपके साहस, आपकी शक्ती और आपकी सामस्थे से भनी भाती परिशित हो चुकी हूँ मुझे अब अनुमान हो रहा कि आप किस प्रकास उस विशाल सादर को पार कर यहां लंका पौट है मैं अब जान गई हूँ हनुमान कि आप सहस तांसे, मुझे मेरे प्रभुष्टी राम के समेश ले जा सकते हूँ पर अंतु क्या यह उस्वित होगा क्या प्रभुष्टी राम का महान कारिया अपून तो नहीं रह जाएगा इसे कारण उनकी धवल किर्टी में खेश तो नहीं लगे माता यह सब विशार कर मुझे विश्वास है कि आपके साथ मेरा जाना सर्वत्हा अनुश्यत होगा उचित तो यह होगा पवन फुत्र हनुमान कि मेरे पती श्री राम यहां आए और उस दुष्ट रावन का सनहार कर मुझे यहां से ले जाए यह कपी स्थनुमान अपने पती श्री राम के पती मेरे निश्था और समर्पन के कारण मैं उनके अतरिक किसी भी अनिय पुरुष का पर्ष नहीं कर सकती इसलिए मुझे अपने साथ ले जाने के स्थान पर मेरे स्वामी को महावीर सेनापतियों के साथ यहां लेकर आईए मैं दिर्खकाल से उनकी विरह की पीरा में जल रही हूँ हनुमान उनको मेरे निकट लाकर मेरे भीतर आनंद की धारा प्रभाहित पूशी हे माता, ये राम भक्त हनुमान आपको विश्वास दिलाता है आपके दुख के दिन अब समाप्त होने वाले हैं सज्जन लोगों के लिए अब प्रसनता और उल्लास के दिन समीप हैं और दुष्टों का नाश शीक्र होने वाला है प्रतीत होता है जैसे ये लंका के अशुप समय के आगमन के संकेत है माता आपने अभी तक अनेक दुखों और कश्टों का सामना किया परंतु माता अब हनुमान आपको वचन देता है इसी क्षण से पापियों के नाश के साथ आपके जीवन में हर्शों लास और आनंद के आगमन का समय प्रारंभ हो गया है दुख के सभी बादल अब शीक्र ही छटने वाले हैं माता कितना सुन्दर प्रेशे है स्वामी सुन्दर कान को इसके सुन्दर काहा जाता है क्योंकि इसके आरंभ होते ही संसार के समस्त संताफ मिट जाते हैं सुन्दर कान सबके जीवन को एक नवीन दिशा प्रदान करता है संकटों को दूर कर सबके मुख पर प्रसनता का भाउत्पन करता है इसलिए भी हनुमान ने जो देवी सीता से कहा वो मातर एक अथन नहीं फरंतु एक सत्य है सत्य योगी देवी इस शन से रामकथा में दुख एवं अफसात का कोई स्थान शेष नहीं रहेगा समस्त दिशाओं में आनंद की वर्षा होगी पाप का विनाश होगा जिसका अरम महाबली हनुमान करेंगे पापेगर केशरी नंदन हनुमान का ये भीशन रूप देखकर आतंकित हो जाएंगे ये कैसा बयान प्रकाश है जो लंका के आकाश पर छागया है कहीं कोई अनिष्ट कारी संकेत तो नहीं मुझे सतर करेना चाहिए अनुमान पुत्र मेरे रिदय में अब कोई संशय शेष नहीं मुझे ये पूर्ण विश्वास हो गया है मेरे दुखों का अन्शेख रहोगा ये कपीश्टे अब तुम मुझे पुत्र रूप में दर्शन दो हनुमान जो आज्या माता जय श्री राम प्रणाम माता ये कैसा माया विवानल है जो इच्छा अनुसार आकार धारण करता है और इसने लंका में प्रवेश करने का असंभवकारे कैसे पूर्ण किया स्परण करो, क्या कहो ता क्रिच्टा ने देनी थीता का आना पक्तात मुझे से देनी का आग्मन है प्रणाम मैंने उसे भी देखा जो श्री राम का मुख्य सहायद वहावली वानर एक वानर से लंका और लंकेश्टू नुकवी नाश प्रारूंब होने वाला है पर हम अपना नाश क्यों करवाए माता आपको दिये वचन को निभाने के लिए अब मुझे अति शीग्र प्रभुश्री राम के समीप पहुँचना चाहिए मुझे आग्या दीजे माता उत्र हनुमान तुमने अपने मुख्षे स्वामी के नाम रुपी सत्य का उच्चारन कर यहां आते ही मेरे दुखों को हरना आरंब कर दिया था अब तो मेरी एक ही मनो कामना शेश है तुस्तू मेरे स्वामी मेरे प्रभू से शेख्र मेरा मिलन हो चिंता मत केजिए माता ये भी अते शेख्र होगा मैं पलक जपकते ही उड़कर वहां पहुँच जाऊंगा और शेख्र ही सभी को लेकर लौट आऊंगा माता परन्तु माता इसके पूर्व की मैं यहां से प्रस्थान करूँ आप मुझे कोई स्मृती बताईए जिसे जानकर प्रभू निश्चिंत हो सके अपने स्वामी अपने प्रेतम के साथ बिदाए हुए समय की कुछ स्मृतिया है जो मेरे सिवाई तेरे प्रभु श्री राम को ही ग्यात है मैं ऐसी एक घटना का वर्णन करती हूं तुम्हें तुम्हें यह अधावत सुना देना तो प्रभु को यह अवश्य विश्वास हो जाएगा कि तुम अध्य जान की से ही मिले थे तुष्ट रावन की किसी माया से नहीं इन दोनों की मद्धिय क्या गुपत मंत्र ना चल रही है तुम जाकर सुन लो फिर महराज रावन को जाकर सब पता दे लो असमात ये आधा कैसे लंकनी ने भी अभी तक उस वानर की कोई सूचना नहीं भी है माता इसके पूर्व की मैं यहां से प्रस्थान करूँ आप मुझे कोई स्मृति बताईए जिसे जानकर प्रभू निश्चन तो हो सके हाँ पुस्ता अपने स्वामी अपने प्रियत्रम के साथ बिदाय हुए समय की कुछ स्मृतिया है जो मेरे सिवार तेरे प्रभूश्री राम को ही ज्याते हैं मैं ऐसी एक घटना का वर्णन करती हूँ तुम्हें तुम्होंने यथा वज सुना देना मुझे इस दिव्यवानर के बारे में यथा शीक्र महराज दशानन को सूच करना चाहिए अब जैसा कहेंगी मैं वैसा ही प्रभूश्री राम को सुना दूंगा एक भाच छित्रकुट के बन में स्थितिक उपवन में जब रभू मेरी बाहपद अपनी शीष्ट इकाकर गहन नित्रा में मगन हो गया तो अकस्मात वहां एक काक आया उस काक ने स्वामी की नित्रा में विख्र उत्पंद करना आरंब कर दिया स्वामी को शांती से सोते थी मैं उनकी नित्रा में बिख्न पढ़ने नहीं देना चाहती थी मेरी स्थितिका लाब उठाकर उस तुष्ट आसूरी काक ने अपनी नुकीली चोच से मुझपर प्रहार कर दिया मेरी स्थितिका लाब उठाते हुए इस राक्षसी प्रवित्ति वाले दूत में बार बार मुझपर आघात करता रहा और अंत में उस दुष्ट ने मुझे आखात कर दिया यह क्या सीथे तुम्हारी कॉमल कायब पर आगात करने का दुस्सा अस किस ने किया तो इस दुष्ट का कृत्ति है यह लो दुष्ट तुमने मेरी सीता का जो पीड़ा पहुचाई है अब उसका दंड़ अर्धात माता प्रभू ने काका सुर पर ब्रह्भास्त का पार किया अब उस काका सुर ने जो पीड़ा मुझे दी वो प्रभू के लिए असे पवन के समान उसके बेट को देखकर स्वामी को घ्यात हो गया था कि वो काक रूप में वो देवराज इंद्र का पूर्च्र जैन दी था जो अब अपना बचाओ करने के लिए तीव्र गती से उड़कर यहां वहां जा रहा था वो काका सुर बना जैन सबसे सरहाईता की गुहार लगाता हुआ सब्सक्रिशियों के पास गया परंदु प्रभु काज में हस्तर्शेप करने में सबने असमार्थता जताई और जैन से कहा कि राम के ब्रम्धास्तर से बचाओ संभब नहीं तो निराश और भैभेत होकर इंद्रपुत जैन रक्षा के लिए अपने पिता के पास स्वजलों मुर्ख जयन तुमने माता स्थीता की करुणा की परिक्षा लेने का दुस्ताहसकर बहुत बड़ा अपरात किया है और स्वयम को प्रभू श्री राम के क्रोथ का कारण बनाया है। अब कोई देवता तो क्या, स्वयम प्रभू प्रह्मा जी भी प्रह्मास्तर को नहीं रोख सकते। अब प्रभू श्री राम के प्रह्मास्तर से श्री राम ही तुम्हारी रक्षा कर सकते हैं। प्रभुक्षमा कीजिये, मैं तो अधम मात्र माता सीता की दया और करुणा की परिक्षा लेने के लिए उन्हें निरंतर मैं कष्ट दे रहा था। परंतो उन्होंने, उन्होंने मेरा किंचित प्रतिकार नहीं किया, आपके निद्रा में कोई वैवधान ना आये, इसलिए उन्होंने मुझसे अपना बचाओ करने के लिए भी कोई चेश्टा नहीं की। परंतो प्रभु, मुझे ग्यात है कि ये मेरी मूर्खता ही थी। माता सीधा के धैरे के परिक्षा लेने का दुसाहस कर मुझसे सत्य में बड़ी भोल हुई है। मुझे क्षमा करे, प्रभु क्षमा करे। तुमने अपना दोश स्विकार किया जैन। मैं इसकी सरहाना करता हूँ। परंतु मैं अपने ब्रह्मास्तर को रोप नहीं सकता। वो व्यर्थ नहीं जा सकता। मैंने जो अपरात किया है, उसका दंड तो मुझे अवश्य मिलना चाहिए प्रभु। मेरे दाहिने नेत्र की द्रिष्टी सर्व प्रथम आप दोनों पर पड़ी थी। जिसके कारण मेरे मन में मुर्खता पोर्ण को विचार जागरित हुआ। ए प्रभु, अब क्रिपा कर अपने ब्रह्म्भास्त्र को मेरे इसी नेत्र पर केंद्रित कर मुझे दंडित करें। परन्तु मेरे प्राण मत हरिये। प्रभु, और आपको विश्वास दिलाता हूं कि भविश्य में मुझसे कभी ऐसी द्रिष्टता नहीं होगी। जयन, तुम अपने कृत्ते पर लच्चित हो। और तुमने शमा याचना भी किये। इसलिए मैं तुम्हें वर्द देता हूं कि तुम अपने एक नेत्र से ही वो सब देख सकोगे। जो दोनों नेत्रों वालों की द्रिष्टी से अद्रिष्य रहता है। तुम सभी पित्रों और अन्य आसंतुष्ट आत्माओं के द्रशन करने में सक्षम रहोगे। तुम्हें दीर का आयू प्राप्त होगे। और जो भी अपने पुर्खों को सम्मानित करते समय अर्थात पित्री पक्ष में तुम्हें महोजन देगा। उसके पित्र उससे संतुष्ट रहेंगे और शांती प्राप्त करें। अच्छा माता इसलिए कौंगों को पिंड़दान दिया जाता है। क्योंकि उनके द्रिश्टी वो देख सकती है जो अन्य जीमों की द्रिश्टी से ओजल रहता है। हाँ पुत्ता पराक्रम के सिंदू मेरे स्वामी ने मेरे प्रती आशुरी प्रवित्ती दिखाने वाले एक छोटे और तुछ प्रानी पर भी अपना ब्रंभास्त्र प्रश्टित कर दिया था। अब ये सीता इसी प्रतीक्षा की अगनी में जन रही है कि कब मेरे स्वामी आए। माता मेरे प्रभू पुर्शोत्म श्री राम अविलंब यहां आकर इस पापी रावन और पाप कर्मे सनलग्न इसके सभी बंधू, बांधुवों और सभी सहीयोगियों का भीवत करेंगे और अपने साथ आपको अयोध्या लोटा ले जाएंगे। अवश्य लंका को दोस्त करने आया है ये कुटिलवार। हमें आगे जाके ध्यान से सुनना चाहिए। आरे तुमने देखा नहीं कितना विशालाकार ले लिया था उसने। उसके और समीट जानिकार्थ है। मित्यों। प्रभु को मेरा प्रणाम कहना पुट्र और मेरे और से सबका कुशल पूछना। मेरे प्रभुष्टी राम को कहना कि उस दुष्ट राक्षत में मुझे दो मा की अवधी और दी है। भरद्व में इतनी अवधी के लिए भी उनसे दूर नहीं रह सकती। मैं उनके वियोग में एक मास अधिक जीवित नहीं रहूँगी। हनुमान, मेरे नाच से कहना कि उस दुष्टी के पूरवे यहां आकर मुझे यहां से वुक्त कराकर ले जाए। अवश्य माता, अब विलम का कोई कारण नहीं। मैं आपके इस संदेश के साथ इसी ख्षण यहां से प्रस्थान करता हूँ। इतनी लंबी यात्रा के बस्चाथ हनुमान को फूक तो लगी होगी। कैसी अभागी माता हूँ मैं पुच्ट। तुम्हे भोजन कराने में भी, असमर्थ हूँ मैं पुच्ट। जिसे तुम्हें अपनी कठी नियात्रा के लिए उर्जा प्राफ्त हो मेरी इच्छा तो हो रही है कि अपने हाथों से स्वादिश ब्याजन पका कर तुम्हें खिलाओ परंतु दूर्भाग यसे यह यहाँ संभव नहीं है बुच्छ माता मैंने तो अल्प समय के लिए ही भोजन का परित्याग किया है जिससे मैं प्रभू श्री राम का ये कारिय पूर्ण निष्ठा से कर सकूँ परंतु माता आपने भी तो दस माह से भोजन का एक ग्रास भी ग्रहन नहीं किया है मैंने कुछ नहीं ग्रहन किया है वो मेरा प्रण है पुट्र परन्त तुम्हें भोजन करते देख एरी शुधा भी शांत हो जाती मेरा रिदा स्रिफ्थ हो जाता पुट्र यदि ऐसा है माता तो मैं अभी इसे संभव बना देता हूँ इतने मधुर और रसीले फलों से लदे व्रुक्षों से सज्जित इस वाटिका को देख कर किसका जी नहीं ललचाएगा माता फिर आपका ये पुट्र तो एक वानर है यदि आपकी आग्या हो तो मैं इस वाटिका के फल खाकर अपने भूख मिटा लेता हूँ माता हाँ हाँ अवश्य पुट्र परन्फू ये मेरा वचन है तुम्हें तुस्थ मैं आती शिक्ष अपने हाथों से भोजन पका कर तुम्हें परोसने का सौभाग्य प्राप्स करूंगी ये तो मेरा परम सौभाग्य होगा माता मैं उस दिन के प्रतीक्षा करूंगा परन्फू अब मुझसे रुका नहीं जा रहा है माता वाटिका के फल मेरी प्रतीक्षा जो कर रहे हैं माता जिसे आपका और प्रभुश्री राम का स्निहा शिष प्राप्त हो संपूर्ण लंका भी आ जाए तो भी उसको कोई हानी नहीं पहुचा सकेगी स्वयम रावण भी नहीं प्रणाम माता अरे योद्पाती वानर रुब अशोक वाटिका के फलों को खाने जा रहा है मुझे जाकर अशोक वाटिका के रक्षकों को सचित करना होगा परन्तु उसके पूर्वजा कर सीता से पूछ रहा होगा कि वो वानर यहाँ पे क्या करने वाला है जाओ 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 जाके कष्ट दो से रताडित करो सिंता को और उनकी जो द्रश्य मैंने अपने सोपने देखा है उसको स्मरण रखना जो उसे कष्ट देगा उसका शीग्र अद्ध होगा अब जाओ इसकी जो इच्छा है पून कर लो कहीं त्रिजिटा का सोपने सत्य होना तो प्रारंब नहीं हो गया हाँ यह किसे ग्यात है कि वो वानर यहाँ पर क्या करने वाला है याशोक वाटिका हमें तब से अधिक प्रिये है अब हनुमान भी तो ग्यात करें कि इस वाटिका में ऐसी क्या विशेष्टा है कि यह उस दुष्ट रावण को इतनी प्रिये है हो हनुमत असोक वाटिका पैठे तरू तरू लांगी डार पे बैठे फल खाए वाटिका उजारी जो लंकेस को धी अति प्यारी राम सिया राम सिया राम जै हनुमान राम सिया राम सिया राम जै हनुमान ये दाखा महबल हनुमत की रुचिकर लीला राम भगत की जै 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 रगुनंदन राम जै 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 महबल हनुमान है मुर्कवानर, रुक जाओ! अरे, आप लोग कहाँ थे? बड़ा विलंब हुआ आपको आने में? मेरा भोजन तो अब समाप तो होने वाला है अब इतनी देर कर ही दी है तो कुछ समय और प्रतेक्षा करें? कुछ और रसीले फल दिखाई दे रहे हैं उनका स्वाद भी तो ले लू ए मुर्कवानर! तुम्हें क्या अद्भी है? अज्यानता वश कहाँ प्रवेश किये हो? नहीं सैनिक जी, आप ही बता देजी ये दशानन रावन की लंका है उनके फल तोड़ कर खाने की उदंड़ता तुम कर रहे हो चलो, नीचे आओ नहीं, नहीं इतनी शीखर नहीं आप ही चखेंगे? नहीं? चलिए, मैं ही खा लेता हूँ अरे, ये तो सुनी नहीं रहा है जिन्ता मत करो वानर जब हम तुम्हें पकड़कर महराज लंकेश के समक्ष प्रस्तुत करेंगे तब तुम्हारा भोग लगाकर जबा जबा कर खाएंगे पूर्ण अनन्द लेकर खाएंगे जैसे तुम उनके फलों को खा रहे हो तब तो मुझे सभी फल चट कर जाने चाहिए उससे मैं और भी स्वादिष्ट हो जाऊँगा बहुत स्वादिष्ट है तुम ऐसे नहीं मानोगे नीचे उतरो नहीं तो हमारे पास और भी उपाए हैं तुम तो क्या तुम्हारा रावण भी मुझे नीचे नहीं उतर सकता असंभाव असंभाव तशानन रावण की अभेद लंका अभेद है जिसकी सुरक्षा स्वयम क्रोचा एवं लंकनी करते हो जिसकी सीमा पर माता चामुंडा के अंश की उपस्थिती हो उसे कैसे कोई भेज सकता है सिनापती प्रहस्त हमें उत्तर दीजिये चूक कहां हुई उस विशाल प्रकाश पूंज का रूप धरण करके किसने हमारी लंका में प्रविश किया है ये ग्यात करने के लिए मैंने अपने सेनिकों को भेजा है माराज किन्तु आपको सूचित करना मेरा करतव यह है माराज लंकनी लंका को त्याग कर यहां से प्रस्थान कर चुकी है और हमारे गुप्तचरों के अनुसार क्रोंचा का वद एक वानर के हाथों हो चुका है प्रस्थान्ड वानर ने हमारी लंका में प्रवेश भी काफे किया जाए श्रीराँ मैंने अपनी माता को बचन दिया है मैं यहां अपना मन भर फलाहार करूंगा इसलिए जब तक मैं ट्रिप तो नहीं हो जाता मैं तो ऐसे ही खाता रहूंगा और ऐसा करने से मुझे कोई नहीं रोक सकता तुम्हारा लंकेश रावण भी नहीं भारो इसे पकड़ो इसे हाँ हाँ आओ आओ मैंने तो तुम सभी को ये मीठे फल खाने के लिए आमंतरित किया था प्रतीत होता है तुम्हें ये फल नहीं भाते तो लोग हनुमान के वार रूपी कड़ू भलों का स्वाद चको मा किसी भी परिस्थिती में हो परन्तु पुत्र के प्रती उसकी चिंता और स्नेह सडैव समान ही रहते हैं और मा का स्थान कोई नहीं ले सकता झाल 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 झाल